इंग्लेंड में और यूरोप में एक बड़ी खड़ाब परमपरा है वो आपको अच्छी नहीं लगेगी सुनने में लेकिन मैं बताना चाहता हूँ परमपरा ये है कि कोई भी इस्तरी और कोई भी पुरुष एक के साथ पूरे जीवन में नहीं रह सकता अभी शादी की दो दिन बाद तलाक होगा फिर शादी होगी फिर तलाक होगा फिर शादी होगी फिर तलाक होगा एक इस्तरी एक पुरुष जिंदगी भर एक के साथ रह नहीं सकते बार बार एक दूसरे को बदलते हैं जैसे हम कपड़े बदलते हैं शर्ट बदलते हैं वो एक दूसरे पार्टनर को बदलते हैं और extra marital affairs उनके हां common है कोई पती पतनी है अकेले एक दूसरे से संतुष नहीं होगे उनके रिष्टे दूसरों के साथ भी होगे एक महिला कम से कम दस पंदरे पुरुशों के साथ सोएगी रात को एक पुरुश दस पंदरे महिलाओं के साथ रात को सोएगा यह हजारों साल पुरानी उनकी परंपरा अब इसमें होता क्या है पत्नी तो एक ही है और पत्नी तो एक ही है तो पत्नी और पत्नी तो एक-एक है लेकिन बाकी जिनके साथ आप बिस्तर में सो रहे हैं वो सम मिस्सर और मिस्स होते हैं मिस्टर का मानने होता है धर्म पत्ती को छोड़ कर कोई भी इस्त्री जिसके साथ आप रात को बिस्तर में सो सके वो सम मिस्टर होती है और यहां अच्छी खासी धर्म पत्ती को हम मिस्टर बनाने में लगे हुए है तो मैं पूछता हूँ really she is your missus और mister इसका उल्टा है पती को छोड़ कर कोई भी पुरुष जिसके साथ बिस्तर में सोएं वो mister तो यहां का पती mister नहीं है और यहां की पत्नी missus नहीं और हमारे पास कितना सुन्दर शब्द है पत्नी के लिए श्री मती श्री माने लक्ष्मी मती माने बुद्धी सरस्वती और लक्ष्मी दोनों एक साथ वो श्री मती वो missus नहीं आप मत बोलिए यह शब्द का mister इस नहीं मत बोलिए और सबसे खराब शब्द अंगरे जी का है मैडम हम अकसर बोलते रहते हैं मैडम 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 जानते कौन होती है यूरोप में जो वैश्या घर होते हैं उन वैश्या घरों को संचालित करने वाली जो मुख्य वैश्या होती है उसको मैडम कहते है और यहां हम अपनी बहन को मैडम कह देते हैं अपनी पत्नी को मैडम कह देते हैं खराब है मेरी आपको हाद जोड़कर विंती है कि जिन अंग्रेजी शब्दों के अर्थ आप नहीं जानते क्रपया करके उनको मत इस्तेमाल करिए नहीं तो बहुत मुश्किल आती है क्यों फाल तुमें हमारे पास या तो मराठी शब्द ना हो तो हम अंग्रेजी में बोल रहे हैं या हिंदी में शब्द ना हो या संस्कृत में ना हो